क्या होने वाले हैं अरमान और अभीरा के बच्चों के नाम? क्या आप भी जानने के लिए हैं बेकरार? तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। और अब तो आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, जहां पर आपको लगातार इंटरेस्टिंग और अमेजिंग अपडेट मिलती रहेंगी। तो भाई शो में चल रहा है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ट्विस्ट। एक तरफ हो रही है कृष्ण जन्माष्टमी, तो दूसरी तरफ अरमान और अभीरा अपने होने वाले बच्चे की प्लानिंग करते हुए भी नजर आ रही हैं। जी हाँ, yeh rishta kya kehlata hai कि नए प्रीकैप में हमें दिखाई देता है कि रूही और अभीरा के बीच टकराव होता है। अभीरा की ओर से कृष्ण भजन गाए जाने पर रूही को शक होता है और इस मौके पर उसे अपनी मौसी अक्षरा की याद आती है कि और वो सोचती है कि अभीरा को उसकी मासी का गाना कैसे पता चला। गोइंका इस बात से अनजान है कि अभीरा अक्षरा की ही बेटी है। जब उससे पूछा जाएगा कि वो भजन कहाँ से सीखी है तो अभीरा कहेगी कि मैंने किसी मंदिर में सुना था। जहां शो में अपकमिंग एपिसोड्स के प्रीकैप में आपने देखा कि अरमान और अभीरा रोमांस के कुछ पल चुरा लेते हैं अपने बिजी शेड्यूल से, तो वो घरों को फूल से सजा रहे हैं और अरमान ये कहता हुआ नजर आता है कि फ्यूचर में अभीरा को अपने बच्चों के लिए झूला भी ऐसे ही सजाना होगा। अरमान ने पहले ही फैमिली प्लानिंग शुरू कर दी है। हालांकि अभीरा अभी अरमान के पहले से ही बच्चों के बारे में बात करने से लेकर के थोड़ी उलझन में है, लेकिन वो कहती है कि मुझे ऐसा लगता है कि हमें अभी जो कर रहे हैं उस पर फोकस करना चाहिए। तो अरमान का कहना है कि उसे लगता है शादी से पहले उसे अपने फ्यूचर के बारे में सब कुछ डिस्कस कर लेना चाहिए। खबरों की माने तो अरमान ने जहां पर मजाकिया अंदाज में अभीरा को अपने बच्चों का नाम भी बता दिया, तो अरमान ने अभीरा को चुन्नू मुन्नू की मां भी कहना शुरू कर दिया है और अब अपने साथ उसे रोमांटिक अंदाज में ढालना भी शुरू कर दिया है। इस बारे में उसे सोचने के लिए अरमान सजेशन देता है। जब देखना होगा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कि अरमान और अभीरा के जब भी बच्चे होंगे तब क्या वाकई में उसे चुन्नू मुन्नू की मम्मी कहकर बुलाएगा या फिर कुछ और अलग सा नाम रखेगा। वेल, जब भी ये ट्रैक आएगा होने वाला है काफ़ी ज़्यादा क्यूट। कैसा लग रहा है आपको इस सुनकर कमेंट कीजिए। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आप फेसबुक पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं for more entertaining and interesting updates.